आज का ये वीडियो थोड़ा डिफरेंट होने वाला है। इस वीडियो के माध्यम से मैं कुछ सवाल उठाना चाहता हूँ और वो सवाल शुशान सिंग राजपूत को लेकर है। नमस्कार, मैं हूँ देव। हमेशा की तरफ फिर से एक बार आपको स्वागत करता हूँ देव रिव्यूज चैनल में। इस वीडियो में मैं शुशान सिंग राजपूत के बारे में जो सवाल उठ रहे हैं। उस बारे में मैं कुछ काउंटर सवाल आप लोगों के सामने रख रहा हूँ। इस वीडियो को आप लोग लाइक करेंगे की नहीं, शेयर करेंगे की नहीं और ये चैनल को सब्सक्राइब करेंगे की नहीं, ये मैं आपके विश के उपर में छोड़ता हूँ। हमारे देश में एक रिती चला आ रहा है कि कोई भी आदमी का देहान्त होने के बाद उनको सनमानित किया जाता है, जबकि सुसांद के केस में हम लोग बिलकुल अपुजिट देख रहा हैं। आज सुसांद हमारे बीच में नहीं है, इनके बारे में आप अगर कोई allegation लगाते हैं, उनका चरित्र हनन करते हैं, तो वो बेचरा यहाँ पे जिन्दा है नहीं अपनी सफाई देने के लिए, तो फिर क्यों उनको बदनाम किया जा रहा है। दोस्तों सुसांद सिंग राजपूत को रिया चकरवर्ती ने चर्सी बताया, ड्रग एडिक्ट बताया, तो उसको लेकर मैं उनसे काउंटर सवाल यह करता हूँ, पहला सवाल यह है कि अगर सुसांद ड्रग एडिक्ट था, तो रिया चकरवर्ती ने ही उनको डॉक्टर कर करसी चावड़ा से ट्रिटमेंट करवा रहे थे डॉक्टर करसी चावड़ा सुसांत को डिप्रेशन का ट्रिटमेंट कर रहे थे अगर वो ड्रग एडिक्ट था तो क्या डॉक्टर करसी चावड़ा उनको ड्रग एडिक्ट का ट्रिटमेंट नहीं करते उनको रिहाब में नह सुषान्थ काफी दिनों से ड्रग लेते थे यहां तक कि केदारनाथ फिल्म के पहले से वो ड्रग लेते थे हम लोगों को मालूम है कि केदारनाथ फिल्म जो है वो 2018 डिसंबर में रिलीज हुई थी अगर केदारनाथ फिल्म के शूटिंग के दोरांग या उसके पहले से ने कोई ऐसा पब्लिक स्टेट्मेंट आज तक नहीं दिया है कि सुशांत ड्राग एडिक्ट था मीडिया के माध्यम से हम लोगों को ये पता चल रहा है कि सुशांत के साथ रिया चक्रवर्ती का रिलेशन जो है वो 2019 से शुरू ही थी तो फिर रिया चक्रवर्ती को ये कैसे पता चला कि 2017 या 2018 से शुशांत ड्राग लेते थे चलिए मान लेते थे कि रिलेशन के बाद में रिया चक्रवर्ती को ये पता चला कि शुशांत ड्राग एडिक्ट है तो रिया चक्रवर्ती शुषांद को ड्रग क्यों मोहिया कराते थे ड्रग कोन लाके देते थे शुषांद को आज जितने भी ड्रग पैडलर्स पकड़े गए हैं वो सब कोई तो रिया या फिर सौविक चक्रवर्ती का नाम ले रहे हैं कोई भी शुषांद का नाम तो नहीं ले रहे हैं अगर रिया चक्रवर्ती को ये पता था कि शुषांद ड्रग एडिक्ट है तो रिया ने शुषांद के परिवार में से किसी को भी क्यों नहीं बताई जबकि उनकी एक दिदी खुद उंबई में ही रहती है अब मैं कोई डॉक्टर तो हूँ नहीं कि ये बता पाऊं कि कोई ड्रग एडिक्ट इतना फिट रह सकता है क्योंकि जितना भी हम लोग वीडियो देखें हैं शुषांद का जिम ट्रेनिंग का सारे वीडियो में ये दिखाई देता है बंदा काफी फिट था जो ख़वर मीडिया के द्वारा मिल रही है कि शुषांद अपने दीदियों के साथ हमेशा टच में थी चाहे वो वाटसाप के त्रू हो या फिर फोन कॉल्स के त्रू हो जहां तक सवाल है उनका पिता जी का तो वो फोन करते थे लेकिन उनको फोन करने नहीं दिया जाता था रिया चक्रवर्ती के द्वारा रिया चक्रवर्ती आज के डेट में आप जेल में हैं आप दोशी है या नहीं हैं ये तो प्रूफ CBI, ED और NCB करेगी और Final Decision जो है वो कोट लेगी लेकिन जेल में आप है वो भी क्या? ड्रग्स के चार्ज में जब आप जेल में हैं ड्रग्स के चार्ज में तो फिर आप शुशान्द को क्यों बदनाम किये? वो बंदा है नहीं इस दुनिया में अपनी सफाई देने के लिए बस इतना ही कहना था मुझे अब आप लोग सोचे कि क्या मेरे सवाल सही है या गलत है नमस्कार, जैहिंद जैहिंद